बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to the channel cook with Shawi. तो आज मैं आपके लिए chickentoffeekabab की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये बहुत ही uniquerecipe है, तो चलें फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। गाइस, इसके लिए मैंने हाफ़ के जी चिकन का कीमा लिया, बहुत बारीक मैंने चॉप कर लिया। तो थोड़ा मिक्सचर मैंने रख दिया है इसमें चॉपर में। अब इसमें two tablespoon coriander leaves add करेंगे और इसे भी चॉप कर लेंगे। Then ये मिक्सचर हम इसमें मिक्स कर लेंगे इसी कीमे में। इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है one tablespoon ginger garlic paste, one tablespoon green chilli paste. But guys, ये बिल्कुल खुश्क होना चाहिए, तो पानी बिल्कुल रिमूव करके आपको इसमें ऐड करना है, पानी नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये टिप आपने फॉलो करनी है। Then कुछ पाउडर्ड स्पाइसेस हैं, one teaspoon Chinese salt, one and half tablespoon red chilli flakes, one and half tablespoon chicken tikka masala, one tablespoon cumin powder, half teaspoon white pepper powder, one teaspoon black pepper powder. तमाम मसाले हम मिक्सचर में ऐड कर लेंगे। Then हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून क्रीम और फिर अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। तो स्पून से मुझसे सही अच्छे तरीके से मिक्स नहीं हो रहा तो मैंने हाथों से कर लिया। आप ग्लव्स पहन के फिर कर लें, वरना आपके हाथ जलेंगे। Then इसमें हाफ़ टी स्पून मैंने सॉल्ट ऐड कर लिया, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। Then अच्छे से मिक्स कर लें और यहाँ पर ये मिक्सचर हमारा रेडी है। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। देखें गाइस, यहाँ पर मैंने फॉइल पेपर की शीट स्क्वायर कट करके ले ली है। अब जो ये मिक्सचर है वो स्ट्रेट हम रखेंगे, ठीक है। कॉर्नर से थोड़ा सा ऊपर की तरफ रखिएगा और हाथों को ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा। और ये जो सेकंड स्पून है इसकी भी मैंने बैक साइड पे ऑयलिंग कर ली है ताकि अच्छे से मैं सेट कर सकूं। तो देखें ये थिन लेयर हमने इस तरीके से लगा लेनी है। फिर इसमें हमें चीज़ ऐड करना है, तो यहाँ मैंने मोज़रेला चीज़ स्टिक ली है, आप कोई भी ले सकते हैं, बट मोज़रेला लें तो ज़्यादा बेहतर है क्योंकि बहुत अच्छा स्ट्रेच होती है, ठीक है। अब ये इसके ऊपर अगेन मिक्सचर लेके एक टॉफ़ी की शक्ल दे देंगे। देखें गाइस इस तरीके से। फिर हमें इसे रैप कर लेना है जिस तरीके से देखें टॉफ़ी की शक्ल होती है, ऐसे ही रैप करेंगे तो बनेगी ना। Then यहाँ पर दोनों साइड को हम सील कर देंगे। तो गाइस ये देखें मैंने थोड़ी थिक कबाब बनाई थी, अब मैं आपको थिन बना के भी बताऊंगी, और ये स्ट्रेट पे रख कर मैंने शीट पे बनाई थी, अब मैं आपको कॉर्नर पे रख के बनाना बताऊंगी। चलते हैं। देखें गाइस ये मैंने वही शीट ली है फॉइल पेपर की। अब हमें क्या करना है, ये कॉर्नर पे हमें मिक्सचर रखना है, वहाँ हमने स्ट्रेट रखा था, अब ये हमें कॉर्नर पे यूँ रखना है। देख रहे हैं आप, वही थिन लेयर लगेगी, वही चीज़ स्टिक, बट सिर्फ कॉर्नर में। तो आप दोनों साइड से मतलब फॉलो कर सकते हैं, वो भी बना सकते हैं और ये भी बना सकते हैं, और वही जो स्टेप्स हैं वो हम फॉलो करेंगे। बस फ़र्क ये है कि वो थिक थी और ये थिन थी, तो मैंने आपको दोनों इसलिए बताई ताकि आपको पता चले कि दोनों ही अच्छे से टेंडर हो जाएंगे, कुछ भी कच्चा नहीं रहेगा, चाहे वो आप पतली कबाब बनाएं चाहे चाहे मोटी बनाएं, ठीक है। इसे हमने ये भी रेडी कर ली।
और गाइस देखें यहाँ मैंने तमाम टॉफ़ीज़ रेडी कर ली हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। पैन अच्छे से मैंने गर्म कर लिया था। अब इसे हम टू मिनट्स तक रोस्ट करेंगे। देन रोस्ट करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। तो two to three tablespoon he oil add करना है, ज़्यादा बढ़ के गाइस ऑयल नहीं ऐड कीजिएगा। तो ऑयल ऐड करने के बाद हमें दोनों साइड्स को थ्री मिनट्स फ्राई कर लेना है स्लो फ्लेम पर। और ये देखें गाइस हमारी टॉफ़ी कबाब रेडी है। अब इसे मैंने झाड़ी में से निकाल लिया और यहाँ देखें मैंने प्लेट में सर्व कर लिया है। बट यहाँ ही बात ख़त्म नहीं हो गई, मैं आपको इसका फाइनल लुक बताऊंगी। तो मैं इसे ओपन करती हूँ। तो ये देखें गाइस मैं यहाँ ओपन कर रही हूँ आपके लिए। बहुत ज़्यादा ये गर्म है बट ये कि मुझे ओपन करना पड़ेगा। और ये देखें गाइस इसका लुक कितना ज़बरदस्त आया और इतने मज़े की खुशबू आ रही है। मैं अफ्तार से पहले शूट कर रही थी और मेरे मुँह में पानी आ रहा है लिटरली। बट Shawi सबरुन जमीलुन। तो ये देखें कितनी ये थिक थी बट ये भी टेंडर हो चुकी है। और अब देखें मैं आपको मोज़रेला का रिज़ल्ट बताती हूँ। और ये देखें मोज़रेला चीज़ ने अपना कमाल दिखा दिया है और देखें किस कदर स्ट्रेच हो रही है। तो गाइज़ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कर दें। मैंने बहुत प्यार से आपके लिए बनाई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।